Sainik school में एडमिशन को लेकर जो e-counselling का प्रोसेस चल रहा है उससे रिलेटेड दो गुड न्यूज़ है, इसके बारे में बतलाएंगे। कुछ जो revised हो गया है merit list, इसको लेकर जो कुछ भी हो रहा है इसके बारे में थोड़ी सी बहुत थोड़ी बहुत जानकारी देंगे। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ डाउट्स हैं लोगों के, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उम्मीद है, बल्कि पूरा विश्वास है कि, कि ये आप लोगों में से हर एक के काम का होगा। जैसे कि किसी ने पूछा कि यदि डॉक्यूमेंट्स में कुछ एरर हो गया है तो वो कहाँ तक सही हो पाएगा। दूसरा कि स्कूल वाइज merit list आएगी कि नहीं, फर्स्ट राउंड में यदि मेडिकल में रिजेक्ट हो गया तो फिर सेकेंड राउंड में जा पाएंगे कि नहीं जा पाएंगे। उसके बाद किसी ने पूछा कि क्या जैसे ही थर्टीन्थ को ये जो चॉइस फिलिंग वाला टाइम ख़त्म होगा, क्या उसी समय हम लोगों को जो अलॉट हुआ कि नहीं, मतलब रिजल्ट जो है सो फर्स्ट राउंड का क्या उसी समय शो कर देगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, छः सात ही हैं, ज़्यादा नहीं है। इसके बारे में भी हम आप लोगों को एक एक करके बतलाएंगे, ये काफ़ी हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए। तो सबसे पहली बात हम लोग करते हैं कि जो ये रिवीजन हो रहा है merit list का, ये सब क्या है। तो अभी हो क्या रहा है ना कि जितने भी बच्चों से मेरी बातचीत हुई है उसमें पहले बात है कि मार्क्स जो है सो हम लोग सोच भी रहे थे ना कि जब आंसर की को ही रिवाइज़ कर दिया गया तो ऑब्वियस मार्क्स में भी थोड़ा अंतर पड़ जाएगा, लेकिन अभी तक एक भी कैंडिडेट मुझे ऐसा नहीं मिला है जिसने ये कहा हो कि उसका मार्क्स चेंज हो गया है। मार्क्स सबके सेम हैं, लेकिन आश्चर्य की बात है कि रैंकिंग सबकी बदल गई है। एक भी कैंडिडेट ने ऐसा नहीं कहा कि सर मार्क्स भी सेम है और रैंक भी सेम है। मार्क्स सबके सेम हैं, न घटे हैं न बढ़े हैं, लेकिन रैंकिंग जो है सो सबकी चेंज है और चेंज जो है वो डाउनवर्ड ही है, मतलब सबकी रैंकिंग थोड़ी घट गई है। बढ़ने वाले बच्चे भी ऐसा किसी ने नहीं कहा मुझे कि उसकी रैंकिंग थोड़ी हाई हो गई है। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। अब और, और एक दिक्कत हो रही है कि score card जो शाम तक डाउनलोड हो रहा था, score card का लिंक था ना, अब जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो application number, date of birth मांग रहा है, सिक्योरिटी पिन देंगे और जैसे ही सबमिट करेंगे तो वो इनवैलिड यूआरएल लिख दे रहा है कुछ इस तरह से। तो अब आप score card भी नहीं देख पा रहे हैं। तो अंदर ही अंदर क्या हो रहा है इसका अंदाज़ लगाना बड़ा मुश्किल है। एनटीए है, आप जितना सोचेंगे ना उसे दो कदम आगे ही कर देगा ये। तो उसके बारे में अभी ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि score card भी revised होकर आ जाए और merit list भी आ जाए। merit list तो कम से कम आनी ही चाहिए, क्योंकि इतना तो तय हो गया है कि आपने रैंकिंग को चेंज किया है, तो रैंकिंग चेंज किया है तो ऑल इंडिया merit list भी रिवाइज होकर आनी चाहिए, आनी चाहिए। आएगी कि नहीं आएगी, एनटीए देंगे कि नहीं देंगे, ये कहना बड़ा मुश्किल है। तो वो जब होगा तब देख लेंगे और जैसे ही आता है उसके बारे में भी हम आप लोगों को इन्फॉर्मेशन ज़रूर देंगे। उसके बाद आते हैं दो गुड न्यूज़ पर। <clears throat> पहला, पहले जो गुड न्यूज़ है वो थोड़ा छोटा है, लेकिन बतला दे रहे हैं कि e-counselling वेब पोर्टल पर जो रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का काम बहुत दिक्कत से हो रहा था या किसी की साइट नहीं खुल रही थी, वो अब काफ़ी स्मूथली हो रहा है। तो आप लोगों को यदि चाहें तो रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का काम बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी यदि एक दो दिन रुकना चाहें तो रुक जाएं, थोड़ी सी जो सिचुएशन है काफ़ी क्लियर हो जाएगी। ये जो रिवीजन चल रहा है merit list का क्या होगा नहीं होगा, और नहीं तो आप लोग इसको कर सकते हैं। कोई बहुत ज़्यादा का अंतर अंतर तो पड़ सकता है कुछ बच्चों पे, लेकिन मैक्सिमम पे अंतर नहीं पड़ेगा।
लेकिन जो बच्चे काफ़ी इसको कहते हैं ना बॉर्डर लाइन पर होना अपनी अपनी कैटेगरी में, उन पर यदि रैंकिंग ऊपर नीचे होती है तो उन पर थोड़ा असर पड़ सकता है, लेकिन मैक्सिमम बच्चों पर ये जो रिवीजन है इसका ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग चाहें तो रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का काम कर सकते हैं, वेबसाइट बिल्कुल ही अच्छे ढंग से काम कर रहा है। दूसरी गुड न्यूज़, ये काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ है उन बच्चों के लिए जो न्यू sainik school में एडमिशन लेना चाहते हैं। न्यू sainik school में सबसे पहले जब सीट एलोकेशन दिखलाया गया था सीट मैट्रिक्स में, तो उसमें अदर स्टेट और होम स्टेट की कैटेगरी दिखलाई गई थी और उसमें maximum seats other home state वाले बच्चों को ही दी गई थी, अदर स्टेट में काफ़ी कम सीट्स दी गई थी, बॉयज़ और गर्ल्स दोनों को। और कुछ स्कूल ने तो अदर स्टेट में सीट दी ही नहीं थी। अब क्या है उसमें कि पहले जो सीट्स दिखलाई गई थी स्कूल वाइज, कुछ स्कूल के सीट्स में भी डिफरेंस आ गया है। जैसे पहले वो जो गुजरात में स्कूल है उसमें 300 सीट्स दिखलाई गई थी, अदर स्टेट को एक भी सीट नहीं दी गई थी। अब उसमें क्या है कि सीट्स 250 ही दिखलाई जा रही हैं। हम बॉयज़ की बात कर रहे हैं, बॉयज़ और गर्ल्स कैटेगरी अभी भी मेंटेन्ड है, उसमें होम स्टेट और अदर स्टेट को हटा दिया गया है। तो सीट्स 300 से घट के 250 हो गई, लेकिन वो ओपन कर दी गई हैं सबके लिए, उसमें होम स्टेट और अदर स्टेट का कोई भी चक्कर अब नहीं है। तो ये बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है कि अब अदर स्टेट में भी, अदर स्टेट के बच्चे भी अप्लाई कर पाएंगे और उनको सीट मिलने की जो पॉसिबिलिटी है काफ़ी बढ़ जाएगी, काफ़ी सीट्स अब अदर स्टेट में बच्चे को मिल पाएगी। तो न्यू sainik school में जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए ये काफ़ी मतलब प्लस पॉइंट हो गया, बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है ये। ये हो गई दूसरी बात। अब आते हैं क्वेश्चन एंड आंसर पे। छः सात हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला कि क्या चॉइस फिलिंग का टाइम जिस दिन ख़त्म होगा या चॉइस फिलिंग हम जैसे ही सबमिट करेंगे उसको लॉक करेंगे, क्या उसी समय हमें रिजल्ट दिखला देगा फर्स्ट merit list का कि जो आपने चॉइसेस दिए हैं उसमें आपका किस में हो रहा है? तो ऐसा नहीं होगा। थर्टीन्थ तक चॉइस फिलिंग का काम होगा, उसके बाद एक फिर से डेट अनाउंस की जाएगी। डेट हो सकता है कि शेड्यूल में पहले ही आ जाए, लेकिन जो भी डेट होगी वो थर्टीन्थ के बाद ही होगी। अब एक दिन बाद हो जाए, दो दिन बाद हो जाए या एक हफ्ते बाद हो जाए, जब भी हो जाए वो डेट अनाउंस होगा और उस डेट को आपको रिजल्ट दिखलाया जाएगा और वो जो रिजल्ट होगा वो फर्स्ट राउंड का रिजल्ट होगा। उसमें जब जाएंगे रिजल्ट वाले सेक्शन पर ना, तो आपको दिखलाएगा कि आपको कौन से स्कूल में सीट अलॉट हुई है, या यदि किसी में अलॉट नहीं हुए तो वो भी लिख देगा कि sorry you have not been allotted any seats in any school, जो भी इस तरह से कुछ लिखेगा। तो ये बात हो गई। दूसरी बात कि कुछ ने पूछा कि हम रहने वाले हैं इस स्टेट के, लेकिन बहुत सालों से हम दूसरे स्टेट में रहते हैं और हमारा बच्चा भी वहीं पढ़ता है, तो मेरे लिए होम स्टेट कौन सा होगा? तो इसके लिए एक चीज़ हम बतला दे रहे हैं कि आपका डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट है ना वही इम्पोर्टेंट है। आप जहाँ के रहने वाले हैं, यदि आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट वहाँ का है तो आप, आपका होम स्टेट वही होगा। और आप बहुत साल से जहाँ रह रहे हैं, चाहे जहाँ पढ़ रहे हैं, यदि आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट वहाँ का है तो आप वहीं के डोमिसाइल होंगे और आपका होम स्टेट वहीं भी वहीं होगा। कहने का मतलब कि sainik school नहीं जान रहा है या एनटीए जो भी है sainik school सोसाइटी कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, आप जो सर्टिफिकेट देंगे उसी के हिसाब से आपको वो कंसिडर करेगा। लेकिन जो भी आप सर्टिफिकेट देंगे उस, उसी अकॉर्डिंग आपका इन्फॉर्मेशन होना चाहिए वेब पोर्टल पर। ये नहीं कि सर्टिफिकेट आप टाइम पर दूसरे स्टेट का दे दें और आपने जो वेब पोर्टल पर इन्फॉर्मेशन दी है वो गलत दे दी है। उसको चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, यदि आप चाहें तो डोमिसाइल स्टेट को चेंज कर सकते हैं। तीसरी चीज़, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसी ने पूछा कि राउंड वन के रिजल्ट आने के बाद हम मेडिकल में गए और मेडिकल में यदि हम रिजेक्ट हो गए तो सीट का क्या होगा और क्या हम सेकेंड राउंड में अप्लाई या फर्दर राउंड में, आप किसी भी राउंड में रिजेक्ट हो रहे हैं मेडिकल में तो क्या हम आगे का राउंड में जा पाएंगे? तो सबसे पहली बात कि यदि आप मेडिकल्स में रिजेक्ट होते हैं तो आपकी सीट जो आपको अलॉट की गई है वो कैंसिल हो जाएगी और वो नेक्स्ट राउंड के लिए वो सीट वैकेंट हो जाएगी। वही सीट बहुत सारे कारणों से सीट नेक्स्ट नेक्स्ट राउंड में जाएंगी, तो मेडिकल्स में रिजेक्ट होने वाली की जो सीट है वो नेक्स्ट राउंड के काउंसिल में जाएगी। ऐसा नहीं है कि उसी राउंड के किसी और बच्चे को दे दिया जाएगा, ऐसा नहीं होगा, वो सीट जाएगी नेक्स्ट राउंड में। दूसरी बात कि क्या मेडिकल में रिजेक्ट होने के बाद आप फर्दर राउंड में पार्टिसिपेट कर दे कर पाएंगे e counselling में, तो ऐसा भी नहीं होगा, क्योंकि ऐसा कोई रीज़न नहीं है कि अभी आप मेडिकली अनफिट हो गए और अगले राउंड में आप मेडिकली फिट हो जाएंगे। अभी आप अनफिट हैं तो उस समय भी अनफिट ही रहेंगे, इतने दिनों में कुछ बदलने वाला है नहीं। तो जो बच्चे मेडिकली अनफिट हो जाएंगे वो रिजेक्ट हो जाएंगे, रिजेक्ट हो जाएंगे जिनका एडमिशन नहीं हो पाएगा, वो फर्दर किसी भी राउंड में पार्टिसिपेट या e counselling में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद स्कूल वाइज merit list की बात चल रही है, तो वो स्कूल वाइज merit list पहले आती थी, अब उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब राउंड वाइज merit list आएगी और राउंड वाइज merit list में जितने बच्चों का नाम होगा उनको जाकर एडमिशन लेना होगा। तो अब स्कूल वाइज merit list आएगी, लेकिन पहले की तरह नहीं, अब वो school wise merit list round wise आएगी। हर एक राउंड के बाद हर एक स्कूल अपना merit list दिखलाएगा कि इस कैटेगरी में इतने बच्चे को आकर हमारे यहाँ एडमिशन ले लेना है, इनका फर्स्ट राउंड में एडमिशन के लिए सिलेक्शन हुआ है। तो merit list school wise आएगी, लेकिन हर एक राउंड के बाद आएगी। उसके बाद आती है बात कि यदि डॉक्यूमेंट्स में कुछ एरर है तो क्या होगा। तो डॉक्यूमेंट्स में जो स्पेलिंग में यदि कुछ एरर है या डेट ऑफ बर्थ में यदि कुछ एरर है तो उसके बारे में इसमें बतलाया गया है, वो हम आपको दोनों बतला दे रहे हैं। यदि कुछ स्पेलिंग में, नाम में या एड्रेस में कहीं भी यदि कुछ स्पेलिंग में एरर है तो आप अपने साथ एफिडेविट लेकर जाएं कि ये गलती हो गई है, एक्चुअल में ये है, वो आपका काम करेगा। डेट ऑफ बर्थ में यदि कुछ गलती है तो इसमें दो तरह के दो तरह की गलतियाँ हो सकती हैं, ध्यान से सुनिएगा। डेट ऑफ बर्थ जो आपके डॉक्यूमेंट में है और जो आपने फिल किया है, इसमें यदि कुछ डिफरेंस हो रहा है तो दोनों डेट ऑफ बर्थ जो सही है वो भी और जो आपसे गलत फिल हो गया वो भी, वो दोनों एज यदि एज एलिजिबिलिटी के ब्रैकेट में है, कहने का मतलब कि दोनों एज गलत और सही 10 से 12 साल के बीच में है, तब ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है। आप एक एफिडेविट साथ में लेकर जाएंगे कि ये डेट ऑफ बर्थ सही है, ये गलत हो गया था, वो एफिडेविट से आपका काम चल जाएगा। लेकिन यदि दोनों में से कोई एक डेट ऑफ बर्थ ऑब्वियस है, जो आपने अप्लाई किया था वो तो ज़्यादा हो नहीं सकता, क्योंकि ज़्यादा होगा तो वो अप्लाई लिया ही नहीं होगा। आपके डॉक्यूमेंट में जो डेट ऑफ बर्थ है यदि वो अलग हो गया जो आपने अप्लाई किया था उससे, और जो डॉक्यूमेंट में डेट ऑफ बर्थ है वो एज एलिजिबिलिटी के ब्रैकेट से ऊपर या नीचे है, मतलब ना 10 साल से कम हो गया या 12 साल से ज़्यादा हो जा रहा है, 10 से 12 साल के बाद इस ब्रैकेट से यदि डेट ऑफ बर्थ चेंज हो जा रहा है, आगे पीछे निकल जा रहा है आपके डॉक्यूमेंट में, तब ये मेजर प्रॉब्लम होने जा रहा है। आप ये मान कर चलिए कि बच्चे का सिलेक्शन यदि हुआ भी है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में इसको वो लोग ओवरलुक कर दें या इसको नज़रअंदाज कर दें या इसको मान लें, इसकी संभावना ऑलमोस्ट जीरो है। तो ये बहुत बड़ा मेजर प्रॉब्लम हो जाएगा आप लोगों के लिए। उसके बाद आती है बात कि कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि हमने जिस समय अप्लाई किया था उस समय सिर्फ sainik school ओनली अप्लाई किया, न्यू स्कूल को, न्यू sainik school को चूज़ नहीं किया था, तो क्या अब हम अप्लाई कर सकते हैं? तो हम क्लियर क्लियर कट कर देना चाहते हैं कि नहीं, वैसे बच्चे जिन्होंने अप्लाई करते समय स्कूल टाइप में सिर्फ sainik school को चूज़ किया था, S S S plus N S S नहीं चूज़ किया था, वो लोग sainik school के इस e counselling के किसी भी राउंड में न्यू sainik school को चूज़ नहीं कर पाएंगे। वो हर एक राउंड में सिर्फ और सिर्फ sainik school को ही चूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर एक चीज़ और बतला दे रहे हैं कि पिछले साल ऐसा कुछ हुआ, ऐसा ही कुछ नहीं लेकिन इसी से रिलेटेड कुछ हुआ था, तो यदि वैसी संभावना देखी जाए तो एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, लेकिन ये सिर्फ पॉसिबिलिटी है, ऐसा हो ही इसकी सर्टेनिटी जो है सो जीरो है। लेकिन पॉसिबिलिटी ऐसी हो सकती है कि कहीं कुछ ऐसा केस बने कि न्यू sainik school में कुछ राउंड की काउंसलिंग के बाद भी कुछ सीट्स खाली रह जाए न्यू sainik school में, तो उस समय ऐसा हो सकता है कि जो sainik school में जिन्होंने सिर्फ अप्लाई किया था उनको भी मौका दे दे कि आप न्यू sainik school में भी अप्लाई कर लीजिए। लेकिन ये पॉसिबिलिटी एकदम लास्ट में होगी, यदि होगी तो कह नहीं सकते कि ऐसा हो ही जाए। उसके बाद सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है कि सेकेंड राउंड से हम लोग जो चॉइस फिलिंग है उसको कैसे चेंज कर पाएंगे। तो हमने पहले ही बतलाया था, ये बतला दे रहे हैं कि सेकेंड राउंड में भी आप जो स्कूल का चॉइस है उसको आप चेंज कर पाएंगे। बाय डिफ़ॉल्ट आपको प्रीवियस राउंड वाला जो चॉइस फिलिंग है वही दिखलाएगा। और एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट कि फर्स्ट राउंड में ना जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो आपकी बाय डिफ़ॉल्ट है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन सेकेंड राउंड के बाद आप टोटल टेन का टेन sainik school अपने मन का भर पाएंगे। मतलब जो ऑप्शन वन पे जो स्कूल आएगा वो भी बाय डिफ़ॉल्ट नहीं रहेगा, आप टोटल के टोटल को चेंज कर सकते हैं या अपने मन का उसमें भर सकते हैं। और सबसे लास्ट क्वेश्चन है, ये भी इम्पोर्टेंट है कि किसी ने पूछा कि हमने अप्लाई किया था sainik school और न्यू sainik school दोनों के लिए, या किसी ने एक ही के लिए अप्लाई किया था। अब वो कहता है क्या कि sainik school और न्यू sainik school दोनों के लिए अप्लाई किया, लेकिन हम चॉइस फिलिंग में सिर्फ न्यू सैनिक में सिर्फ हम sainik school देना चाहते हैं, न्यू sainik school नहीं देना चाहते हैं। तो आपका कम्बिनेशन जो भी रहा हो, sainik school रहा हो या Sainik school plus new Sainik school रहा हो या न्यू sainik school रहा हो, आप एक बार करके देखिए, उसको अप्लाई करके, जैसे आपने आपको वो दोनों ना एक ही विंडो पर दोनों साइड दिखलाई देगा, sainik school का भी चॉइस फिलिंग और न्यू sainik school का भी चॉइस फिलिंग। आप सिर्फ sainik school को भरिए, न्यू sainik school का फिल नहीं कीजिए। आप सबमिट करके या लॉक करके देखिए, यदि लॉक हो जाता है तो सो गुड सो नाइस, यदि लॉक नहीं हो रहा है, वो कहता है कि नहीं न्यू sainik school भी भरना ही पड़ेगा आपको, आप उसको फिल कर दें। यदि आपको नहीं जाना है, अलॉटमेंट होता है तो ऐसे भी आप नहीं जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे और कुछ गुड न्यूज़ था, जो कुछ इन्फॉर्मेशन थी वो हमने आप लोगों को दी। यदि इसके अलावा कोई और भी जानकारी आप लोगों को चाहिए होगी तो आप लोग कमेंट करेंगे, हम उसको भी देंगे।
जानकारी। और यदि कुछ और न्यूज़ आती है बाहर तो हम उसको भी लेकर ज़रूर आप लोगों के सामने आएंगे।